हेलो दोस्तों, आज मैं आपसे कुछ बातें शेयर करना चाहूँगा कि mutual fund क्या है। SIP को समझते हैं हिंदी में, और एक हज़ार रुपया हर महीने जमा करके कैसे हम लाखों करोड़ों कमा सकते हैं, कैसे ये हमारे लिए फ़ायदेमंद है, और हम बेनिफिट को समझेंगे SIP का क्या बेनिफिट है। तो चलिए दोस्तों, जिन्होंने मेरे वीडियो को लाइक नहीं किया है वो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि कोई भी मेरा वीडियो आपसे मिस ना हो। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। SIP क्या है? एस SIP मतलब सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट प्लान। आ, मैं इसे इजी वे में समझाना चाहूँगा कि सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट प्लान होता क्या है। आ, जिस तरह से आप लोग बैंक में रेकरिंग डिपॉजिट करते हैं, हर महीने पाँच सौ रुपया, हर महीने एक हज़ार रुपया या दो हज़ार पाँच हज़ार, उसी टाइप से आप इसमें भी इन्वेस्ट कर सकते हैं। एक फिक्स अमाउंट एक फिक्स साल के लिए उसे SIP कहा जाता है। और फिर मैं समझाऊंगा कि mutual fund क्या है। Mutual fund जिस टाइप से आप फिक्स डिपॉजिट करते हैं किसी भी बैंक में, उसी टाइप से इसमें भी एक फिक्स अमाउंट फिक्स डिपॉजिट करेंगे किसी फिक्स साल के लिए, तो उसे mutual fund कहा जाता है। इसमें कोई भी लॉकिंग पीरियड नहीं है, आप SIP कभी भी निकाल सकते हैं, लेकिन mutual fund में लॉकिंग पीरियड हो सकता है तीन साल के लिए, पाँच साल के लिए, जितने साल के लिए आप लॉकिंग पीरियड डाल सकते हैं, लॉकिंग लॉकिंग पीरियड कर सकते हैं, उतने साल तक आप अपना S I mutual fund नहीं निकाल सकते हैं। Mutual fund मतलब mutual fund से पैसे आप नहीं निकाल सकते हैं। इसमें एक फंड मैनेजर होता है जो आपका आप पैसे को इन्वेस्ट करेगा ताकि अच्छा रिटर्न मिले। तो चलिए इसके बेनिफिट्स को समझते हैं। SIP के क्या बेनिफिट्स हैं? SIP के बेनिफिट्स ये हैं कि आप कम निवेश, मतलब एक फिक्स अमाउंट जैसे पाँच सौ, हज़ार रुपया, अभी तो दो दो सौ रुपया के SIP आ गए हैं, दो सौ रुपया, इतना आप एक फिक्स फंड में आप इन्वेस्ट कर सकते हैं, तो कम अमाउंट हुआ। और इस सेकेंड पॉइंट पे है रूपी कॉस्ट एवरेज फ़ायदा। तो इसका फ़ायदा ये है कि आपको फिक्स अमाउंट जो भी इन्वेस्ट करेंगे उसका आपको ऐसे रिटर्न मिलते रहेगा। पावर ऑफ कंपाउंडिंग तीसरा पॉइंट है, power of compounding. Power of compounding का मतलब क्या है कि आप जो भी फर्स्ट ईयर में आप जो भी इन्वेस्ट करेंगे, सेकेंड फर्स्ट ईयर के लास्ट में जो भी अमाउंट आपको ऐसे इंटरेस्ट के रूप में मिलेगा, सेकेंड ईयर में जुड़ के उस पर इंटरेस्ट मिलेगा सेकेंड ईयर, थर्ड ईयर फिर जो भी लास्ट एंड में मिलेगा उसे थर्ड ईयर फिर से जुड़ के सेकेंड ईयर थर्ड ईयर के लास्ट में जो भी मिलेगा वो फोर्थ ईयर में जुड़ के उस पर इंटरेस्ट मिलेगा। तो इसे कहा जाता है पावर ऑफ कंपाउंडिंग। तो स्टार्ट करते हैं SIP और पाते हैं ज़्यादा से ज़्यादा रिटर्न। मैं बता रहा हूँ कि जो भी पिछले साल 2020 में जो भी लार्ज कैप या फिर कोई भी कैप में जितना भी लोग इन्वेस्ट किए हैं उसमें जो भी प्रॉफिट मिला है उसके बारे में मैं कुछ डाटा आपसे शेयर करना चाहूँगा। जैसे कि लार्ज कैप में मिराई आसेट लार्ज कैप है, आप blue Axis blue chip fund है, S B I blue chip fund है। तो मैं इसमें बताना चाहूँगा कि जो भी आप देख रहे हैं यहाँ पे three month, one year, three year, five year and ten year, यहाँ पे सबका रिटर्न दिखाया गया है।
कि साल के लास्ट में कितना रिटर्न मिल रहा है। जैसे कि आपको साढ़े छः परसेंट साल के लास्ट में फर्स्ट ईयर में मिल रहा है, अगर साढ़े छः परसेंट मिल रहा है तो वो साढ़े छः परसेंट सेकेंड ईयर के फर्स्ट, फर्स्ट में आप प्रिंसिपल में जुड़ के उस पर रिटर्न मिलेगा। फिर आप सेकेंड ईयर के लास्ट में जो भी उस पर इंटरेस्ट मिलेगा वो थर्ड ईयर के स्टार्टिंग में जुड़ जाएगा और उस पर है से रिटर्न जो भी मिला है वो 5.3 परसेंट एक्चुअली इस टाइप से आप रिटर्न लेते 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 ये रिटर्न अगर आप दो हज़ार रुपया, एक हज़ार पाँच सौ रुपया कितना का भी आप SIP करें, ये लास्ट में जुड़ जुड़ के पता चलेगा कि आपको क्या दो हज़ार परसेंट, पाँच हज़ार परसेंट इस टाइप से ऐसे SIP में फ़ायदा होता है। तो इसे ही कहा जाता है पावर ऑफ कंपाउंडिंग। जैसे मैं, आ, मैं यहाँ पे बताने जाऊँगा, मिड कैप है, स्मॉल कैप है, Mirae asset emerging, S B I small cap बहुत अच्छे होते हैं। एस बी I का स्मॉल कैप फोर्टी फोर्टी परसेंट ऐसे सालाना है, ऐसे ग्रोथ देते हैं। तो आप कर सकते हैं एस बी I में। मेरा पर्सनल सजेशन है कि आप S B I small cap में ये करें। तो दोस्तों मैंने ये वीडियो बनाया है और बहुत मेहनत लगते हैं वीडियो बनाने में, तो वीडियो को शेयर करें, लाइक करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। बेल आइकन दबाएं ताकि कोई भी वीडियो मेरा मिस ना हो। थैंक यू, धन्यवाद।